हेलो दोस्तों, स्वागत है आज के हमारी Video पर। तो आज हम आपको इस गोली के बारे में कुछ जानकारियाँ देने जा रही हूँ, जिसे आप देखकर हैरान हो जाओगे। दोस्तों, आपने तो यूट्यूब चैनल चलाते होगे, पर उसमें तरह तरह के फेक बनाकर लोग डाल देते हैं, लेकिन ये जो टैबलेट है दोस्तों, ये बहुत सारे पौधे को मारने के काम में आते हैं, लेकिन आपको इससे बचना होगा, क्योंकि आपने घर पे तो बहुत तरह के प्लांट लगाए होंगे, जैसे कि फ्लावर वाले होंगे या सब्जी वाला होंगे, साग होंगे या किसी तरह के फल वाले प्लांट होंगे। तो आपने तरह तरह का प्लांट लगाए होंगे दोस्तों, पर आपको इस टैबलेट को उसमें नहीं डालना है, क्योंकि इसलिए नहीं डालना है कि ये टैबलेट जो है ये कीटाणुओं को मारने की काम में आती है। तो आप इस तुलसी के पौधे में आप किस तरह से डालोगे, क्योंकि ये टैबलेट को तो डालना ही नहीं है और ये घुलता भी नहीं है, क्योंकि ये तो दोस्तों देखिए, मैंने तो इस तरह का तुलसी का पौधा मैंने लगाई हूँ। आपने देख रहे हो कि कितने बड़े हमारे तुलसी के पौधे हैं और ये बिल्कुल बड़े आकार का हो गई है और इनके जड़ भी देखिए अब कितने मोटे हैं। ये मैंने ज़मीन में लगा कर रखी हूँ और ये एकदम बिल्कुल बड़े पौधे की तरह ये हो रहे हैं। दोस्तों आप इसी पौधे में आप देख सकते हैं कि ये दो कलर का तुलसी है। जैसे कि मैं आपको दिखाती हूँ पहला कि ये हमारे देखिए बिल्कुल ग्रीन है। आप एक नज़र से देखिए कि आप किस तरह से ये पत्ते हमारे बिल्कुल ग्रीन हैं और हम आपको दिखाते हैं दूसरी तरफ ये हमारे तुलसी सांवला है, जिसे हम लोग बोलते हैं सांवर तुलसी। तो ये दोनों एक ही पौधे में ये दो तरह का तुलसी है। जैसे कि आप देख सकते हैं इनकी मंजरियाँ कितनी सारे आए हैं और ये बिल्कुल इनकी मंजरियाँ जो है लाल सांवर तुलसी का ये लाल मंजरी है और ये हमारे ग्रीन तुलसी का इस तरह से ये ग्रीन जैसा इनकी मंजरी है। दोस्तों ये दोनों में आपको तो बहुत ही फ़र्क दिख रहा होगा, क्योंकि आपको मैं दूर से दिखा रही हूँ अपनी Video कि इस तरह से आप देखकर समझ सकते हो कि ये पौधे जो हैं इसमें किस तरह से सांवला है और ये किस तरह से इनकी ग्रीन है। ये दोनों तुलसी एक ही पौधे में क्यों है, इसका वजह क्या है? और ये जब तुलसी इस तरह से ग्रीन और सांवला है दोनों एक ही पौधे में है, तो आपको ऐसा क्या करना है कि इसको रक्षा करना है, बचाना है। कौन ऐसा चीज़ डाले कि जो ठंड के मौसम में तुलसी का पौधा जो होते हैं वो सिकुड़ने लगती है, वो मरने लगती हो, मरने हु, मरते हुए पौधे को आप किस तरह से जीवित रख सकते हैं, क्योंकि आपको तो जीवित रखना बहुत ही बहुत ही अच्छा माना गया है। तो आपको इसमें क्या ऐसा काम करना होगा, कौन ऐसा चीज़ डालना होगा दोस्तों, जो मैं आपको दिखाऊंगी अपनी Video पर। आप मेरी Video देख रहे होगे तो मेरी Video को करना लाइक और चैनल को करना सब्सक्राइब, क्योंकि इस तरह से मैं आपको हर पौधे के बारे में अपनी Video डालती हूँ। तो आप मेरे लिंक पर जाकर चेकआउट कर सकते हो, क्योंकि इस तरह से मैंने आपको दिखा रही हूँ, इनकी जो मंजरियाँ हैं ये इस तरह से सूख रही है। और ये क्या होता है कि इसमें विटामिन और एलिमेंट्स की कमी होने की वजह से ये मंजरियाँ झड़ने लगती है। उसके बाद धीरे धीरे पौधे सूखने लगती है। जैसे कि आप देख रहे हो कि ये हमारे पौधे किस तरह से सूख रही है और इनकी मंजरियाँ भी ये सूख रही है। आप देख रहे हो दोस्तों, मेरी वीडियो को अच्छी तरह से देखिए और शुरू से लास्ट तक देखिए, क्योंकि जब तक आप लास्ट तक ना देखोगे तब तक आपको कुछ भी ऐसा समझ में नहीं आएगी। तो मैंने आपको दो कलर का तुलसी जो दिखाई हूँ, जो आप देख सकते हो आपके सामने इस वीडियो पर मैंने आपको दिखा रही हूँ, ये ग्रीन कलर का और मैंने इधर रेड कलर का दिखाई। तो दोस्तों मैंने आपको दिखा रही थी कि इस तरह से ये मंजरी मंजरी क्या होता है कि धीरे धीरे सूखने लगती है और सूखते सूखते वो टहनियाँ तक पहुंच जाती है, अटैक करती है और अटैक करने के बाद क्या होता है, वो पौधे सूखने लगती है। इससे इस तरह से सूख कर ये पत्तियाँ झड़ने लगती है। दोस्तों अपने घर पे हिंदू धर्म में तो तुलसी को बहुत ही बेहतरीन और शुभ माना गया है, क्योंकि हिंदू घर में तुलसी का पौधा लगाना बहुत ही उचित उचित माना गया है। तो आपको इस तरह से आपको क्या करना है, जैसे कि आपके घर में भरा पूरा परिवार हो, उसमें माते हैं, माता रहते हैं, पिता रहते हैं, लोग परिवार भाई बंधु रहते हैं, बहुत तरह के उसमें परिवार रहते हैं। उस तरह से ये तुलसी को लगाने से सुख समृद्धि को बढ़ती है। और ये तुलसी जो है विष्णु भगवान के प्रतीक है, क्योंकि इस तुलसी हम लोग हिंदू धर्म में हिंदू धर्म में बहुत ही अच्छी तरह से इनका देख रेख करते हैं, इनका पूजा करते हैं, नियम पूर्वक हम लोग पूजे पाठ करते हैं दोस्तों। तो इस तरह से हम लोग तुलसी को बहुत ही अच्छा माना गया है। तो इसमें जब खराबी पहुंचने लगता है तो आपको क्या करना। तो दोस्तों मैंने आपको तो बता रही थी कि तुलसी लगाने के लिए, घर परिवार के लिए, सुख समृद्धि के लिए शुभ माना गया है। इस तरह से ये तुलसी जो है हमारे बहुत ही बेहतरीन, और ये इन तुलसी के पत्ते को भी लोग खाने के काम में करते हैं, इनकी मजड़ियाँ को खाती है, इनकी जो बीज होते हैं उनको लेते हैं। इस तरह के इनके फ्लावर जो हैं उनको भी लोग लेते हैं, बहुत तरह से यूज में इस तुलसी के पत्तियां को लेती हैं। लेकिन दोस्तों जब ये पौधे सूखने लगते हैं, इनकी जो विटामिन्स की कमी होती है, पीएच की कमी होती है इनके, तो दोस्तों आपने तो इस तरह से हम लोग ज़मीन में मैंने आपको दिखाई हूँ कि इस ज़मीन में किस तरह से मैंने तुलसी का पौधा लगाई हूँ, लेकिन मैंने ऐसा जगह पर लगाई हूँ, ये ठीक बाउंड्री की दो फीट हटकर है, क्योंकि इसमें धूप भी उतना ही पड़ रही है और छां भी उतना ही लग रही है जिन जितना इस पौधे को ज़रूरत है, उस हिसाब ही से इसमें लग रही है। दोस्तों, आपने यदि घर पे लगाए होगे तो ठंड की मौसम है, वो क्या करना है कि ठंड के मौसम में आपको गमले उठाकर थोड़ी धूप में रख दें और फिर जब शाम हो जाए तो आप अपने उनके ऑक्सीजन लेवल के लिए आप अपने घर में भी रख सकते हो। उससे उन, उससे आपका घर का वातावरण बहुत ही शुद्ध और बहुत ही अच्छी होगी, क्योंकि इस तरह से आपने पौधे लगाते हैं तो आपको उस पौधे को केयर करना बहुत ही शुभ माना गया है और इस तरह का पौधे। तो दोस्तों, फिर मैं आपको बताने जा रही हूँ कि इस पौधे को रख, देख रेख करें, अच्छा से रखें और यदि उससे भी ठीक नहीं हो रही है तो मैं आपको दिखाती हूँ, ये हमारी हल्दी पाउडर है, ये बिल्कुल एंटीसेप्टिक पाउडर माना गया है। हम लोग तो तरह तरह के पाउडर यूज करते हैं, लेकिन ये इस पेड़ पौधे के लिए तो हल्दी ही पाउडर का काम करेगी ना, क्योंकि हम लोग तो बहुत तरह के वाइट पाउडर यूज करते हैं, लेकिन इस पौधे के लिए ये हमारे येलो पाउडर बहुत ही काम का चीज़ है। तो इसको आपको क्या करना है कि जहाँ जहाँ पौधे ख़राब हो रहे हैं, इनकी पत्तियाँ ख़राब हो रही है और इनके ऑक्सीजन लेवल ख़राब हो रही है, तो आपको इस तरह से देखिए, मैं पत्ते पर छिड़क कर दिखा रही हूँ कि आप इस तरह से यदि इन पर छिड़कते हो तो इससे क्या होगी कि इन पर लगे हुए बैक्टीरिया, लगे हुए फंगिसाइड वो भाग जाएगी, धीरे धीरे वो छोड़ देगी, नष्ट कर देगी और वो हटकर दूसरे जगह पर वो भाग जाएगी। तो मैंने आपको दिखा रही हूँ, इस तरह से आप इसको छिड़काव कर सकते हो, जैसे कि मैंने आपको दिखा रही हूँ इस तरह से छिड़क कर। दोस्तों, यदि आपको इस तरह से नहीं छिड़कना है तो आप एक लीटर पानी में पाँच पाँच ग्राम हल्दी का पाउडर डाल ले और उससे आप छिड़काव कर सकते हो, नहला सकते हो, उससे भी फंगिसाइड दूर हो जाएगी और इनकी सिकुड़न और सुख, सूखना जो इसमें स्टार्ट होता है वो लेवल कम हो जाएगी, उस प्रतिक्रिया को वो ठीक करेगी। और दोस्तों, हम आपको बता रहे थे कि इस टैबलेट के बारे में, जैसे कि मैं आपको इस टैबलेट के बारे में जानकारी दे रही थी कि ये हमारे फिनाइल का टैबलेट है, लेकिन आपको दोस्तों इसको नहीं डालना है क्योंकि ये पौधे को मार देती है, मार देती है, ये पौधे को बिल्कुल मार देगी और इसका आप यूज ना करें क्योंकि यूट्यूब पैसे कमाने के लिए तरह तरह का यूज करते हैं, लेकिन ये पानी में भी आपको नहीं घुलती है। जैसे कि मैं आपको दिखा रही हूँ, इस तरह का ये कटोरी पानी ले ली, इसमें इस टैबलेट को मैंने डाल दिया। और भी टैबलेट आप जैसे यूज करते हो, खाते हो घर पे, जैसे सर्दी है, जुकाम हो जाती है तो उस टैबलेट को यूज करते हो तो वो पानी में डालते ही वो गल जाती है। लेकिन दोस्तों, आप इस टैबलेट को आप बिल्कुल भी देखिए कि ये एक थोड़ा भी नहीं गली है। इसमें क्या है, ये तेल तेल की मात्रा रहते हैं, तेल पदार्थ रहते हैं, जैसे कि पानी में हम लोग तेल डालते हैं या घी डालते हैं तो वो पानी के ऊपर छहला जाती है। इस तरह से इसकी प्रतिक्रिया का जो इसमें एलिमेंट्स है वो पानी में छहला जाएगी, पर ये टैबलेट गलेगी नहीं। तो आपको आपको इस टैबलेट को बिल्कुल भी यूज ना करना है। चलिए तो मैं आपको दिखाती हूँ कि इसको रख देना है और ये चीज़ फेंक काम बिल्कुल भी ना करें दोस्तों। तो इस पर आप इस तरह से डालें और डालकर आप अपना पौधे को केयर करें, इसको देख रेख करें अच्छी तरह से। तो आपको जानकारी Video कैसा लगा, यदि अच्छा लगा तो मेरी Video को कर देना लाइक और चैनल को कर देना सब्सक्राइब। दोस्तों बाय बाय।